नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना हुमियोपेथि क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका फिर एक बार स्वागत है ये वीडियो साथियों आपके इसका टाइटल देखके क्लिक करा होगा और निश्चित रूप से यह वीडियो आज की बहुत बड़ी मांग या मैं कहूँ सबसे बड़ी मांग चेरे की चमक जो चाहत है आपकी वह लाने के लिए अधारित है बहुत ही आसान तरीका जिससे आप चेरे पे चमक ला सकते हैं आपने आज तक कठिन तरीके अपनाई होंगे जिसमें कि आपने एक एक हजार दो दो हजार पच पच हजार की क्रीमों का इस्तमाल करा होगा और इस देश के जो की एक स्वर्णिम यूग में रहा देश था इस देश को पहले तो अंग्रेजों ने लूटा खतम करा उसके अब जो बचा है वो भी बहार देने में आपके योगदान को रोकने के लिए होगा क्योंकि आप जो भी देते हैं सारी कंपनियां भी देशी हैं मुझे तो मैं बताओ हिंदुस्तानी कंपनियां ही नहीं दिखती आप कोई चीज़ खरीद लो हिंदुस्तान में made in इंडिया का बहुत शोर हो रहा है लेकिनन अब made in इंडिया और made in इंडिया क्या है ये मेरी समझ में नहीं आता भी दो-तीन लोग हैं जो एक मेक इन इंडिया, मेड इन इंडिया की तरह प्रियास कर रहे हैं मानिये परधान मंत्री जी की प्रेड़ना से चाहे अपने बाबा राम देव हो गाई, चाहे स्री स्री रवी संकर जी हो गाई चाहे सदगुरू हो गाई, चाहे हमारे युनानी प्रेक्टिस करने वाले भाई हो गाई जो लोग इस तरह के माजूम और सब बना रहे हैं उसके अलावा मैं कोई मुकमल प्रियास नहीं देखता कि जो मेक इन इंडिया, मेड इन इंडिया बहुत रेलिमेंट हो हो सकता है रिजर्ट आने में देर लगे क्योंकि एक बहुत बुरी इस्ति से देश गुजर रहा है और एक बदलाव से गुजर रहा है और निकलने का प्रियास कर रहा है और निकल भी जाएगा क्योंकि भारत वर्स अनंत है यहाँ कभी भारत देश कभी खतम होने वाला नहीं है तो यहाँ देश उससे निकलेगा लेकिन यहाँ Make in India फिलाल नहीं है फिलाल तो वही ब्रांट दिखते हैं बड़े बड़े जिसमें तमाम बाली बुट के सितारे आपको अपनी स्किन दिखा के आपको जादू की प्रेड़ना देते हैं आपको जादू का मन में इच्छा उत्पन करते हैं लेकिन यह जादू होता नहीं है आप भी जानते हम भी जानते क्योंकि हमने भी बहुत कुछ लगाया है और आपने भी बहुत कुछ लगाया होगा जादू होता है उन चीजों से जो कुदरत की दीवी चीजे हैं हमारे आसपास है, हमारे पूरवज, हमारे बड़े, हमारे बुजुर्ग उनको इस्तमाल करते थे और हम लोगों से कहीं ज़्यादा तेजवान, कहीं ज़्यादा प्रतापी, कहीं ज़्यादा हिम्मती, कहीं ज़्यादा चरित्रवान और कहीं ज़्यादा एकबाल वाले लोग होते थे हम लोग उन में से हम नहीं है क्योंकि यह जो अंधी दौड है इसने हम सब को कही ना कही अंदा कर दिया है उसमें हम भी शामिल है और शायद आप भी हो आपके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं कह सकता मैं अपने ही बारे में कहूं तो बेतर है बहराद यह जो दौड है इससे निकलना है यहाँ जो 4000 की क्रीम आप बजार से खरीते हैं वो 4000 रुपए जो आप अपने बच्चे पे लगा सकते हैं अपने परिवार के खान पान पे लगा सकते हैं अपनी उन चीजों के लिए घर पे लाने में लगा सकते हैं जिससे परिवार को आराम मिले वो चार हजार उपए आप जो है वहाँ क्रीम में या कॉस्मेटिक में या ब्यूटी पालर में खर्च कर देते हैं तो मैं आपको बता दूँगा उस चेरे की चमक को लाने का बहुत सरल उपाए और बहुत कारगर उपाए और यह बहुत असान है हम सबके अधिकार छेतर में है हम सबके एक्सिस में है देखे चेरे की चमक यो तो हमारे बहुत से भाई होंगे जो अभी नीचे नोटिफिकेशन में लिख देंगे कि असली वीडियो यहां से शुरू होता है उनका भी बहुत-बहुत धन्यवाद है असली वीडियो वहीं से शुरू होता है लेकिन अगर आप अपने साथ राफ्ता करना चाहते तो दो पल यहां बात आपके लिए है चमक जो चेरे की होती है आप भी मानेंगे सम मानेंगे चमक होती है मानदारी की चमक होती है करतब पढ़ायता की चमक होती है करमतता की चमक होती है डिसिप्लिन की और चमक होती है पढ़ाई की तालिम की तो चेहरे पे चमक उसी से आनी है वो चमक जो light fake ती जिसको कहते है औरा वो जो औरा होता है कुछ लोग खड़े होते तो वो अलग चमकते जैसे हम लोग अपने गुरुजी, अपने महन, अपने मौलाना इन लोगों को देखते हैं तो हम लोग देखते हैं कि इनमें खिचाओ है आकरसर है तो वहाँ आकरसर तालीम का होता है चाहे वो दीनी हो, चाहे वो अंगरेजी हो तो असली चमक उससे आती है लेकिन अब एक दूसरे बहुत ज़्यादा शायद मैं उसमें चला गया अपनी बात्चीत में बहुत गहरा चला गया अब किसी को नौकरी पे जाना है, जॉब पे जाना है उसको चेरे की चमक चाहिए बहुत लोग रिसेटनिस इंडस्टी के है, होटल इंडस्टी के है बहुत लोग सर्विस इंडस्टी के है कोई भी सर्विस का छेत्रोत उसमें अच्छा दिखना एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है आज के दौर में खास तोर से और हमेशा रहा है हमेशा ही रहा है खुबसूरत आदमी को खुबसूरत ही कहा जाता है तो हम आपको बताएंगे चेरे पे चमक लाने का बहुत आसान एक रुपए से भी कम का उपाए और वहाँ उपाए है ये आपको कुछ नहीं करना है साथियो आपको थोड़ा सा गाए का कच्चा दूद लेना है गाए का बेतर होगा अगर आप गाए का कच्चा दूद मिल जाए तो देखें क्या है कि थोड़ा मुश्किल होगी मिलने बैं अब तलासिंग अब तो अमोल और तमाम ब्रांट भी गाए का दूद लाने लगे तो अब सो बहुत असान हो गया है आपको गाय का कच्चा दूद लेना है कुछ नहीं करना है बिना उबला हुआ वहाँ दूद आप अपनी हतेली पे ले मले और चेरे पे लगा ले उसको पाच मिनिट छोड़ दे और उसके बाद चेरा गुलाब जल के पानी से धो ले आप 15 दिन के अंदर देखेंगे कि आपके चेरे पे वो चमक आने लगी कि लगेगा कि कुछ एक लेरिंग आपके कोटिंग चड़ा दी गई है और यहाँ सब एक रुपए से कम है और प्राक्रतिक ना कोई जलन, ना कोई अलरजी ना कोई रियक्शन, ना कोई चुबन आप इसको करके देखिए आप गाय का कच्चा दूद तलासी है आपको गाय का कच्चा दूद मिल जाएगा अब तो मदर डेरी और अमूल इन सब का पैकेट भी गाय के दूद का आने लगा है आप इस दूद को बस हतेली पे लिजे, बिना बॉइल करा हुआ और उसको आप चेहरे पे लगा लीजे पांच फिनिट चेहरे पे लगा रहें दीजे, फिर चेहरे को वाश कर लिजे ऐसा आप पंदा दिन करिये और उसके बात आप देखिए आपके चेरे पे कैसे चमक आती है और जो चमक आए उसके बारे में आप कमेंट पोस्टन में जरूर रखेगा आपके चेरे पे चमक आएगी तो हमारे चेरे पे भी चमक आजाएगी हमेशा आपके हिट में पूरी जिम्मेदारी के साथ बात करने वाला ये चैनल और डॉक्टर उमंखनामियोपेटिक लिनीके नुस्खाब के लिए लेकर आया है आपकी मेहनत की कमाई को बचाने के लिए आपकी गारी कमाई को बचाने के लिए और यह जो बिदेशी इंवेजन हिंदुस्तान में पहले तो अंग्रेजों ने सेना के साथ इंवेजन करा इस्ट इंडिया कमपनी ने पहले भी एक कमपनी आये थी इस्ट इंडिया और आज भी इनकी कमपनीया आई है अईसा नहीं अंग्रेजों की मैं क्रिटिसाइज तो खैर करूंगा क्योंकि वो तो गुलाम बनाने ही आये थे लेकिन विसे वो यहां नहीं है अंग्रेजों नहीं हमें बहुत कुछ अच्छा दिया यह मोबाइल जिससे हम यह वीडियो शूट कर रहे हैं हमारा रेल सिस्टम और तवाम एजुकेशन यहां सब हमको दी जिससे की टेक्नॉलिजी यहां सब उन्हीं की इन्वेंट करी हुई तो उन्होंने बहुत कुछ अच्छा भी दिया हमारे जो इंग्लिश साथिया या जो इन्लैंड में बैठे हुए हैं तो उनको भी बहुत बहुत साधर पढ़ाम है नमस्कार है लेकिन यह जो कंपनिया है इनका जो इन्वेजन है आर्थिक रूप से देश को खोखला करने का यहां बहुत घातक है और हम आप इसका हिस्तेदार बन रहे हम आप इनको साथ दे र मजबूरी नहीं है क्योंकि अगर साफ नहीं दिखेगा तो आप भी नहीं रुकोगे लेकिन जहां मजबूरी नहीं है वहां पे आप इनका साथ ना दे और यहां बात उनमें से यह कह कि आप कॉस्मेटिक्स पे कम से कम पैसा खर्च करें या कॉस्मेटिक कोई भला करने वा आके अगले दिन जो नया प्रोड़क्ट लॉंच होता है आप अगले दिन जो है वो सोरूम में पहुंचे जाते हैं और वहां 4000 की डिविया जिसमें की काच जादा होता है क्रीम कम होती अंदर वहां काच की डिविया लेकर आप खुसी-खुसी आ जाते हैं और अपने को ये टेकनॉलिजी के लिए जरूरी है वो ठीक है उसके आगे मैं इसको ठीक नहीं समझता बहराल आप ये कच्छे दूत का नुस्का करिएगा बहुत अच्छा नुस्का है एक रुपए से कम का नुस्का है और हमें कमेंट पॉर्सन में लिखके जरूर बताईएगा आपका परसातियों या वीडियो सुनने के लिए हमारी इस बकवास को एतिदेर बातचीत को सुनने के लिए यूग कव हमको जहिलने के लिए जिन लोगों ने फास फॉरवर्ड दीचे नोटिफिकेशन पैनल को देखके नहीं करा है उनको साथ बने रहने के लिए और जिन्होंने क करा है उनके भी साथ बना देने के लिए सब को बहुत बहुत धन्यवाद करते हो झाल झाल